नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel crack the competition में। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम CISF Constable Tradesman के एग्जाम के लिए रीजनिंग का एक महत्वपूर्ण और एग्जाम ओरिएंटेड प्रैक्टिस सेट आपके साथ डिस्कस करेंगे, जो कि हमारे आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चंस आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अपीयर होंगे और इनकी PDF के लिए आप हमारे telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों, एग्जैक्ट एग्जाम लेवल का क्वेश्चन पेपर है और इसमें आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन के 10 जनवरी वाले जो एग्ज़ाम है उससे भी क्वेश्चंस लिए गए हैं, इसीलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न दोस्तों, यहाँ पर एक नंबर सेट दिया हुआ है जो कि एक पर्टिकुलर पैटर्न पर आधारित है। हमको इसी पैटर्न का एक नंबर सेट ऑप्शन से फाइंड आउट करना है, ठीक है। देखिए कैसे सॉल्व करते हैं इसको हम लोग। देखिए यहाँ पर एक नंबर सेट दिया हुआ है नाइन, फिफ्टीन और ट्वेंटी सेवन। तो हमको ध्यान से देखने पर पता चलता है कि ये थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, यानी कि किसी पर्टिकुलर नंबर का तीन गुना, पाँच गुना और नौ गुना जो है ये एक पैटर्न है। तो इसी प्रकार का एक सेट हमारे ऑप्शंस में है, ऑप्शन नंबर डी। देखिए अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये सेम इसी पैटर्न को फॉलो करेगा। थर्टी सिक्स तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फाइव जा ट्वेंटी और फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, यानी कि ये क्या ऑप्शन है, मल्टीप्लाई थ्री, मल्टीप्लाई फाइव और मल्टीप्लाई नाइन का पैटर्न ये भी फॉलो कर रहा है। तो उम्मीद करता हूँ आप इसको समझ गए होंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों इमेज से संबंधित है। तो यहाँ पर हमको कुछ प्रॉब्लम फिगर्स दी हुई हैं और यहाँ पर आंसर फिगर दी हुई है। ध्यान से देखिए दोस्तों, इसमें आपकी ऑब्जर्वेशन पावर अच्छी होनी चाहिए, तभी आप इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर सर्कल है, मल्टीपल सर्कल है और उसके लेफ्ट कॉर्नर पर स्क्वायर है। तो इससे क्या संबंधित है, जो स्क्वायर है वो नीचे आ गया और सर्कल लेफ्ट कॉर्नर में चला गया। तो इसी प्रकार से यहाँ पर ट्रायंगल है और इसके नीचे ये शेप है, एल शेप के कुछ। तो ये किससे संबंधित होगा दोस्तों, जो एल होगा ऊपर चले जाएगा और मल्टी जो ट्रायंगल है वो मल्टीपल ट्रायंगल बन के नीचे आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप इसको समझ गए होंगे। दोस्तों इसमें समझाने वाला कुछ नहीं है, बस इसमें आपको अपनी ऑब्जर्वेशन का इस्तेमाल करना है और अपने लॉजिक का इस्तेमाल करके इसको निकालना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, ये एक पजल है दोस्तों, ये पाँच नंबर की पजल थी आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन के एग्जाम में। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि हो सकता है कि आपके सीआईएसएफ वाले एग्जाम में भी इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएं। तो पजल सॉल्व करनी भी आपको आनी चाहिए। ये सिंगल पॉसिबिलिटी वाली बहुत ही सिंपल पजल है, मैं आपको बताता हूँ कैसे, ध्यान से इसको पढ़िएगा। P Q R S T U V W केंद्र की ओर मुख करके एक घेरे के चारों ओर बैठे हैं। तो एक घेरा है यानी कि एक सर्कल है जिसमें कि P Q R S T U V W आठ लोग बैठे हैं अंदर की ओर मुंह करके, यानी कि ऐसे बैठे हुए हैं, ठीक है। दो तीन चार पाँच छः सात आठ, सभी के मुंह अंदर की ओर हैं। अब हमको जो इन्फॉर्मेशन दी है हम उसके हिसाब से इसमें फिल करेंगे।
ठीक है। तो यहाँ पर दिया हुआ है टी पी के बाएं दूसरे स्थान पर है। मान लीजिए मैं पी को कहीं पर सेट कर देता हूँ, चलिए मैं दूसरे उससे कर देता हूँ, पी मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ, तो पी के बाईं ओर यानी कि यहाँ को पहले दूसरे स्थान पर क्या बैठा हुआ है दोस्तों, टी बैठा हुआ है, ठीक है। और वी के दाएं तीसरा है, टी पी के बाएं दूसरा है और वी के दाएं तीसरा बैठा है। तो वी अगर मैं यहाँ पर रखूँ तो इसके दाईं ओर पहला दूसरा तीसरा टी हो गया, ठीक, इतनी बात सेट हो गई। अब आगे क्या लिखा है, एस डब्ल्यू के दाएं दूसरे स्थान पर है, डब्ल्यू जो टी के एकदम दाएं है, ठीक। ये, ये, अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, S is second to the right of W who is on the immediate right of T, यानी कि डब्ल्यू जो है इमीडिएट राइट बैठता है टी के, टी के इमीडिएट राइट मतलब यहाँ पर डब्ल्यू बैठता है, और S sit second to the right of W यानी कि डब्ल्यू के राइट में यहाँ को पहला दूसरा एस बैठता है। इतनी इंफॉर्मेशन सेट होगी, ठीक है। Q is third to the right of U, यानी कि अगर यू यहाँ बैठेगा तो इसके फर्स्ट सेकंड थर्ड राइट को क्यू बैठेगा। अब हमारा क्या बच गया, आर बच गया, ठीक है। तो ये हमारा, अ, आंसर जो पजल है दोस्तों सॉल्व हो गई। अब इससे हमारे पांच सवाल बनेंगे, वो सवाल मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किए हैं, लेकिन अगर आपने ये बना लिया तो आप पांच सवाल, अ, इजीली कर सकते हो, ठीक है। तो ये थी एक बेसिक सी पजल। अगर आपको पजल और चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में, अ, मेंशन कीजिए, <coughs> सॉरी, <coughs> मैं पजल के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, ठीक है। चलिए, उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गई होगी कि हमने इसको कैसे सॉल्व किया। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों अगला प्रश्न है, in a code language fridge is written as G T L H L K, then, uh, in the same language how will, uh, write cattle. तो फ्रिज को G T L H L K लिखा जाता है, तो ये कैसे लिखा जाता है, हमको इसको डिकोड करना है, ठीक। तो कोडिंग डिकोडिंग से संबंधित भी दो या तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों देखिए, अगर मैं एफ की प्लेस वैल्यू में वन प्लस कर दूं तो जी आ जाएगा। दोस्तों प्लेस वैल्यू होती है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में जिस नंबर पे अल्फाबेट आता है, जैसे कि एफ जो है सिक्स नंबर पे आता है, ठीक है, एफ छठवें नंबर में आता है। अगर किस, उसकी प्लेस वैल्यू में वन प्लस कर दूं तो सेवन हो जाएगा, और सेवन में क्या आता है, जी आता है। और इसी प्रकार मैं आर की प्लेस वैल्यू में अगर टू प्लस कर दूं तो टी हो जाएगा। इसी प्रकार से plus three, plus four, plus five और प्लस सिक्स, यानी कि यहाँ पर इनमें plus one, plus two, plus three, plus four की सीरीज चल रही है। तो उसी प्रकार से अगर मैं के की प्लेस वैल्यू में प्लस वन कर दूँ तो, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, के के बाद क्या आता है, एल, ठीक है। उसी प्रकार से ई की प्लेस वैल्यू में टू प्लस कर दूँ तो क्या हो जाएगा, जी, और टी की प्लेस वैल्यू में थ्री प्लस कर दूँ तो क्या हो जाएगा, डब्ल्यू। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, L G W X Q K, ठीक। तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। अगर आपको एक बार पैटर्न समझ में आ गया तो आप क्वेश्चन को आसानी से क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों सेम ऐसे क्वेश्चन आरआरबी एनटीपीसी के लेवल के एग्जाम में पूछे गए थे, तो आप सोचिए कि ट्रेड्समैन के लेवल का एग्जाम तो एनटीपीसी से थोड़ा कम होता है ना, तो उसमें इससे भी कम लेवल के पूछे जाएंगे, ठीक।
चलिए ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हाँ, ऐसे क्वेश्चन भी दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर डिवाइड का अर्थ क्या है दोस्तों, यहाँ पर आपको साफ साफ दिया हुआ है कि डिवाइड मीन्स एडिशन, यानी कि डिवाइड अगर जहाँ पर होगा तो वहाँ हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। जहाँ पर प्लस होगा तो वहाँ पर सब्ट्रैक्शन कर देंगे, जहाँ पर माइनस होगा तो वहाँ पर हम मल्टीप्लाई कर देंगे, और जहाँ पर मल्टीप्लाई होगा तो उसका अर्थ क्या होगा, डिवीजन होगा। तो आप इसको इजीली आप सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि 54 फोर इंटू सिक्स, तो मल्टीप्लाई का अर्थ डिवाइड है, तो ये हो जाएगा 54 divide by six, then six minus seven, minus का अर्थ क्या है दोस्तों, मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा multiply seven, then divided by eight, divide का अर्थ प्लस है तो प्लस एट और प्लस टू, प्लस का अर्थ क्या है दोस्तों, यहाँ देखिए माइनस है तो माइनस टू। अब इसको आप सॉल्व कर दीजिएगा आसानी से, सिक्स नाइन जा, इन दोनों को डिवाइड करके नाइन आएगा, नाइन सेवन जा sixty three, sixty three plus eight कितना हो जाएगा seventy one, seventy one minus two sixty nine, option number C. आप इसमें बोर्डमास रूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक। जब आपकी इक्वेशन बन जाती है तो आप उसमें बोर्डमास रूल का इस्तेमाल कीजिए, बिंदास, कोई दिक्कत नहीं है। आ, सबसे पहले आप इसको क्या कर लीजिए, ये जो आ, हमारे साइंस हैं इनको डिकोड कर लीजिए और इसी इजीली से उसको जो इक्वेशन है उसमें पुट कर सकते हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, 69, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। उम्मीद करता हूं आप इसको समझ गए होंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं नंबर सीरीज के, मिसिंग नंबर प्रॉब्लम्स, जो कि दो या तीन नंबर में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर 96, 32, 16, 168, 56, 28 और यहाँ पर हमको एक मिसिंग डेटा दिया हुआ है जिसको हमको फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम जो रेफरेंस हमको नंबर्स दिए होते हैं उनका पैटर्न फाइंड आउट कर लेते हैं और उसी पैटर्न को अपने क्वेश्चन में अप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ध्यान से आपको यहाँ पर देखने पर पता चल रहा है कि सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, सोलह दूनी बत्तीस और थर्टी टू थ्री जा नाइन्टी सिक्स, यानी कि मल्टीप्लाई टू और मल्टीप्लाई थ्री का पैटर्न इसमें चल रहा है। देखिए क्या ये पैटर्न यहाँ पर फॉलो होता है, ट्वेंटी एट टू जा फिफ्टी सिक्स और फिफ्टी सिक्स थ्री जा वन सिक्सटी एट, बिल्कुल यहाँ पर फॉलो हो रहा है। तो इसको भी हम यहाँ पर फॉलो कर देते हैं, ट्वेंटी फोर टू जा फोर्टी एट और फोर्टी एट थ्री जा one hundred forty four, option number B इसका राइट आंसर है, ठीक। तो क्या हो रहा है, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू और थर्टी टू थ्री जा नाइन्टी सिक्स, यानी कि मल्टीप्लाई टू और मल्टीप्लाई थ्री का पैटर्न इसमें चल रहा है। तो जैसा पैटर्न हमारे रेफरेंस में चलेगा वैसे ही पैटर्न को हम अपने क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर निकलेगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी 144 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नंबर सीरीज का ही क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों ये काफ़ी ईजी है, सेवन सिक्स टू फिर एट्टी फोर दिया हुआ है, एट नाइन थ्री और टू हंड्रेड सिक्सटीन दिया हुआ है, फाइव और यहाँ पर हमको जो क्वेश्चन मार्क है उसकी जगह मिसिंग डेटा है उसको हमको फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो ध्यान से देखिए दोस्तों इसको कैसे करेंगे। अगर मैं इन तीनों नंबर्स को मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा चौथा नंबर निकल जाएगा। सेवन सात छक बयालीस और बयालीस दूनी एटी फोर। उसी उसी प्रकार से दोस्तों एट नाइन जा सेवेंटी टू और सेवेंटी टू थ्री जा टू सिक्सटीन, यानी कि हमको पहले के तीन नंबर्स को मल्टीप्लाई कर देना है। तो देखिए फाइव मल्टीप्लाई, अब हम इसको क्वेश्चन में अप्लाई कर देते हैं। अब क्वेश्चन मार्क की जगह हम एक्स रख लेते हैं, into six equal to nine hundred. तो ये हो गया thirty x equal to nine hundred. तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, नाइन हंड्रेड अपॉन थर्टी, यानी कि थर्टी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, हमको क्या करना है, चार नंबर दिए हुए हैं, फर्स्ट के तीन नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है तो हमारा चौथा नंबर निकल जाएगा। ठीक है, और मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोलता हूँ कि इस पैटर्न का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। ठीक है, तो इनकी आप अधिक से अधिक प्रैक्टिस कर लीजिए। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। दोस्तों अगला है बहुत ही सिंपल, नाइन टू जा eighteen minus multiply two minus one. इसी प्रकार से सेवनटीन टू जा thirty three mine sorry seventeen two जा thirty four, thirty four minus one thirty three. इसी प्रकार से थर्टी थ्री टू जा सिक्सटी सिक्स और सिक्सटी सिक्स माइनस वन कितना हो जाएगा यहाँ पर सिक्सटी फाइव। तो इसमें कौन सा पैटर्न चल रहा है, मल्टीप्लाई टू माइनस वन गुणा दो ऋण एक। ठीक, तो सिक्सटी फाइव इसका राइट आंसर है। उम्मीद करता हूँ आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। अगला है दोस्तों, यहाँ पर एक figure, if back is coded one one three one two. दोस्तों देखिए बी ए सी के इसको कैसे लिखा जाता है, इलेवन थ्री वन टू। तो देखिए दोस्तों इसका एक पैटर्न है। हमने सबसे पहले क्या किया, बी और के के कोड को एक्सचेंज कर दिया, यानी कि के का कोड इलेवन होता है और बी का कोड ट्वेल्व टू होता है, तो हमने इसको एक्सचेंज कर दिया। और यहाँ हमने ए और सी के कोड को एक्सचेंज कर दिया, यानी कि ए का जो प्लेस वैल्यू होती है वन होती है और सी की प्लेस वैल्यू थ्री होती है। ठीक, तो हमने पहले और लास्ट वाले की प्लेस वैल्यू को एक्सचेंज किया और दूसरे और तीसरे वाले की प्लेस वैल्यू को एक्सचेंज किया, तो हमारा आंसर निकल गया। ठीक, तो इसी प्रकार से दोस्तों हम देखिए अब मेड का करते हैं हम, ठीक है, मेड का करते हैं एम ए डी ई। तो हम ई की प्लेस वैल्यू को और एम की प्लेस वैल्यू को पहले चेंज कर देते हैं। तो ई की प्लेस वैल्यू कितनी होती है दोस्तों, आपको सभी को पता होगा कि ई की प्लेस वैल्यू फाइव होती है, ठीक, और एम की प्लेस वैल्यू थर्टीन होती है। अब हमने ए और डी की प्लेस वैल्यू को चेंज कर दिया। डी की कितनी होती है फोर और ए की कितनी होती है वन। तो five four one one three इसका आंसर आ जाएगा, फाइव फोर वन वन थ्री। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ठीक, तो हमने क्या किया, पहले लेटर और लास्ट लेटर की प्लेस वैल्यू को एक दूसरे के साथ एक्सचेंज कर दिया और सेकंड लेटर और थर्ड लेटर की प्लेस वैल्यू को एक्सचेंज कर दिया, तो हमारा आंसर निकल गया। दोस्तों प्लेस वैल्यू का अर्थ होता है, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में जिस नंबर पे वो अल्फाबेट आता है उसे उसकी प्लेस वैल्यू कहा जाता है। जैसे कि ए एक नंबर में आता है, बी दो नंबर में आता है, तो बी की प्लेस वैल्यू दो हो गई, ए की प्लेस वैल्यू एक हो गई। ठीक है, इसको ध्यान देख ध्यान से समझ जाएगा, कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए किसी भी चीज़ में। अगला है, यदि डी आई जी को पच्चीस कट को फोर्टी नाइन लिखा जाता है तो किक को कैसे लिखा जाएगा। दोस्तों अब देखिए डी आई जी को पच्चीस कैसे लिखा जाएगा, डी आई जी।
सबसे पहले हम क्या करते हैं, इनकी प्लेस वैल्यू को प्लस करते हैं, ठीक है। तो डी की प्लेस वैल्यू कितनी होती है दोस्तों, डी की प्लेस वैल्यू होती है फोर, आई की प्लेस वैल्यू कितनी होती है आपकी नाइन, और जी की प्लेस वैल्यू होती है आई थिंक सेवन, ठीक। तो इन तीनों को हमने प्लस किया तो आ गया ट्वेंटी, लेकिन ये तो ट्वेंटी फाइव है, तो हम करते हैं प्लस फाइव। चलिए हम मान लेते हैं एक पैटर्न डेवलप करने के लिए हमने इसमें प्लस फाइव कर दिया, तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव। अब हम दूसरे में देखते हैं क्या ये कट में भी यही पैटर्न फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अब हम कट के लिए यहाँ पर बनाते हैं, ठीक। सी की प्लेस वैल्यू होती है थ्री और यू की होती है ट्वेंटी वन और टी की प्लेस वैल्यू होती है ट्वेंटी, तो इनको जोड़ के आता है दोस्तों फोर्टी फोर। कितना आता है इनको जोड़ के, फोर्टी फोर। लेकिन यहाँ पर तो फोर्टी नाइन है, तो जैसे कि हमने यहाँ पर पर्टिकुलर पैटर्न बनाया था कि प्लस फाइव, तो यहाँ पर हम प्लस फाइव कर देते तो फोर्टी नाइन। तो अब हमारा दोनों उसमें ये पैटर्न फॉलो हो गया, ठीक है, दोनों शब्दों में डी डी आई जी और कट में, तो हम किक में भी इसको फॉलो कर देते हैं, ठीक है। अगर आप किक के सारे के सारे प्लेस वैल्यू को जोड़ेंगे तो आएगा आपका थर्टी फोर, क्योंकि के इलेवन हो गया, ट्वेंटी टू हो गया और नाइन और थ्री ट्वेल्व, तो ट्वेंटी और ट्वेल्व हो गया थर्टी फोर, ठीक है। और थर्टी फोर में अगर आप पैटर्न के हिसाब से पाँच जोड़ेंगे तो थर्टी नाइन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर। तो किक का कोड क्या हो जाएगा, थर्टी नाइन, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं आपको एक क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। अगर कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम आती है, समझ में नहीं आ रहा है, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसको मेंशन कीजिए, मैं अगली वीडियो में उसको पहले ही रिजॉल्व कर दूंगा, ठीक है। तो थर्टी नाइन इसका क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं करना है, प्लेस वैल्यूज को प्लस करना है और उसमें लास्ट में पांच जोड़ देना है, ठीक। अगला है दोस्तों ट्रैक्टर। यहाँ पर आप ये मत बोलना कि सर ट्रैक्टर की स्पेलिंग गलत है, ये क्वेश्चन ही ऐसा है, ठीक है। यहाँ पर स्पेलिंग का कोई महत्व नहीं होता है, ये रीजनिंग है। तो ट्रैक्टर की वैल्यू 14 है, ट्रॉली की वैल्यू 14 है, तो स्कूटर की वैल्यू क्या होगी। तो दोस्तों ध्यान से देखिए, अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, वो अलग-अलग पैटर्न खोजने लगते हैं। तो जब आपको दिख रहा है कि one two three four five six seven, इसमें सेवन लेटर्स हैं और उसकी वैल्यू 14 आ रही है, और इसमें भी सेवन लेटर्स हैं, इसकी वैल्यू 14 आ रही है, यानी कि नंबर ऑफ लेटर्स, तो इसमें क्या पैटर्न फॉलो होगा, number of letters multiply two, ठीक है। सिंपल सी बात है, इसमें ज़्यादा कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पर स्कूटर में कितने लेटर हैं, one two three four five six seven, तो ये भी क्या हो जाएगा, seven multiply two equal to fourteen. तो numbers of letter multiply two, यानी कि आपके शब्द में जितने भी लेटर हैं उनको दो से गुणा कर दो तो वही आपका कोड है इसमें, ठीक। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अगला है दोस्तों C A D equal to four, bus equal to four, ये भी सेम उसी पैटर्न पे बेस है। तो ट्रेन इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, देखिए सी ए डी में कितने लेटर हैं, थ्री लेटर हैं, तो प्लस वन कर दो फोर। इसी प्रकार से बस में कितने लेटर हैं, थ्री लेटर हैं, प्लस वन कर दो फोर, ठीक है। तो जहाँ से आपको ये चीज़ें क्लिक कर गई तो आप ट्रेन का आसानी से निकाल सकते हो। ट्रेन में कितने लेटर हैं, three plus two five, five letter हैं, प्लस वन कर दो तो six, number of letters plus one. इसमें क्या पैटर्न चल रहा है, number of letters plus one, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों कभी कभी और, और ये क्वेश्चन जरूर आएंगे, ठीक है, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आएंगे, इनको ध्यान दीजिएगा आप, बिल्कुल भी आएंगे क्वेश्चन आपके एग्जाम में। तो एग्जामिनर वहां पर आपको देखना चाहता है कि आप एग्जाम में कितना प्रेशर झेल सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार के थोड़ा सा घुमा फिरा के सवाल देता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका इसमें कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब है नंबर एनालॉगी या फिर एनालॉगी से संबंधित क्वेश्चन दो या तीन नंबर में हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जिस प्रकार से ट्वेल्व संबंधित है ट्वेंटी से, उसी प्रकार थर्टी किससे संबंधित होगा। तो ट्वेल्व और ट्वेंटी के बीच में कोई रिलेशन होगा, तो उसी प्रकार से थर्टी और जो हमारा मिसिंग डेटा है उसके बीच में भी कोई ना कोई रिलेशन जरूर होगा। <coughs> सॉरी, तो हमको रिलेशन फाइंड आउट करना है दोस्तों। तो देखिए इसमें हम पैटर्न बनाते हैं, ध्यान से देखिएगा। Four multiply three equal to twelve, ठीक, और five multiply four equal to twenty. इसी प्रकार से six multiply five equal to thirty. देखिए दोस्तों पैटर्न भी ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर वन वन इंक्रीज हो रहा है और यहाँ भी एक एक बढ़ रहा है। देखिए four five six three four five, तो अब यहाँ क्या हो जाएगा, जो यहाँ मिसिंग डेटा है उसमें क्या हो जाएगा सेवन, और यहाँ क्या आ जाएगा थ्री फोर फाइव फिर सिक्स, तो इसका आंसर क्या है फोर्टी टू। सेवन सिक्स जा कितना होता है फोर्टी टू होता है, तो ऑप्शन नंबर डी। देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन था और कितने अच्छे पैटर्न से इसको हमने सॉल्व किया, ठीक है। तो यहाँ भी वन वन की इंक्रीमेंट हो रही है और यहाँ भी एक एक की बढ़ोतरी हो रही है, ठीक। तो फोर्टी टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है nine is related to two forty three in the same way eight is related to which. देखिए नाइन और टू फोर्टी थ्री के बीच में क्या रिलेशन है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मैं आपको कैसे बताता हूँ। देखिए नाइन का स्क्वायर होता है एट्टी वन और एट्टी वन को अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो गया टू फोर्टी थ्री, तो नाइन स्क्वायर मल्टीप्लाई थ्री, ठीक। इसी प्रकार से एट, एट का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटी फोर, चौंसठ मल्टीप्लाई थ्री, तो ये हो जाएगा आपका वन नाइन्टी टू। तो सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई थ्री कितना होता है वन नाइन्टी टू, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर, ठीक। तो बहुत सारे बंदे यहाँ पर अलग अलग पैटर्न को भिड़ाने की कोशिश करेंगे इस क्वेश्चन में, लेकिन सिंपल सा है, नाइन का square eighty one multiply three two forty three, उसी प्रकार से एट का square sixty four into three one ninety two, ठीक। तो उम्मीद करता हूं आप इसको समझ गए होंगे, वन नाइन्टी टू इसका राइट आंसर है। अगला है number series, missing number series, ठीक है दोस्तों। मिसिंग नंबर सीरीज और रॉन्ग नंबर सीरीज के चार या पांच क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, एटलीस्ट दो तो कम से कम पूछे ही जाएंगे। तो देखिए ये, ये तो बहुत सिंपल सा पैटर्न है, मल्टीप्लाई थ्री चल रहा है, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस और एक सौ पैंतीस तिया कितना होता है One thirteen point five into three forty point five, option number D इसका राइट आंसर। तो ये तो सिंपल था दोस्तों, इसको आप खुद भी कर सकते थे, ठीक है। अगला है one twenty one, two twenty five, three sixty one. तो इसको आप खुद कीजिएगा, ये बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। इसको आप खुद कीजिएगा और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा, ठीक है। और एक सवाल मैं और दूंगा जो मैंने आपके लिए स्पेशली रखा हुआ है मिसिंग नंबर प्रॉब्लम का, जिसमें आपको थोड़ा सा दिमाग लगाने की आवश्यकता पड़ेगी, उसको भी आप खुद करेंगे, ठीक है। ये तो बहुत सिंपल है, स्क्वायर नंबर चल रहे हैं तो आप इसको कर सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। यहाँ देखिए दोस्तों twenty one, twenty five, twenty one, twenty five, thirty three, thirty nine और एट्टी वन। तो देखिए जब नंबर कम कम अंतराल में ग्रेजुअली इंक्रीज होते हैं तो उनके बीच में डिफरेंस ही होता है। सिंपल सी मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ इसको। तो देखिए इसमें फोर का डिफरेंस है, इसमें एट का डिफरेंस है, इसमें सिक्सटीन, इसमें थर्टी टू। तो अब अगला क्या होगा, देखिए मल्टीप्लाई टू का चल रहा है इसमें pattern, multiply two multiply two, तो अगला क्या होगा सिक्सटी फोर। तो थर्टी टू टू जा कितना होता है दोस्तों सिक्सटी फोर। तो अब एट्टी वन में आप सिक्सटी फोर प्लस कर दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा वन फोर्टी फाइव। सिंपल सा, जब कम कम अंतराल में नंबर ग्रेजुअली इंक्रीज हो रहे हैं तो उनके बीच में डिफरेंस होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर थर्टी टू, देखिए फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, थर्टी टू टू जा कितना हो जाएगा दोस्तों सिक्सटी फोर, और एट्टी वन में अगर सिक्सटी फोर प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा वन फोर्टी फाइव, ठीक। और ये नम, ये क्वेश्चन, ये नंबर सीरीज मैंने आपके लिए रखी है स्पेशली, इसको आप खुद कीजिए और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। तो आपके दो क्वेश्चन हो गए दोस्तों होमवर्क के लिए, ठीक है। और आप कीजिएगा दोस्तों होमवर्क का क्वेश्चन करके कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर कीजिए, इससे मुझे पता चलेगा कि आप कितने सीरियस कैंडिडेट हैं, आप वीडियो देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं, ठीक है ना। तो जरूर इसका आंसर करने की कोशिश कीजिएगा। अब है ऑड वन आउट, ये कौन से क्वेश्चन है दोस्तों, ऑड वन आउट, यानी कि चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, इनमें से तीन तो समान होंगे, किसी न किसी पैटर्न पर आधारित होंगे, लेकिन एक अलग होगा उनमें से, ठीक है। तो इनमें से कौन सा अलग है दोस्तों, इनमें से इलेवन थर्टी सिक्स अलग है। अब कैसे होगा वो मैं आपको बताऊंगा, अभी पूरी डिटेल में बताऊंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। तो ये तो सबसे पहले आप समझ लीजिए कि ये वाला ऑड वन आउट है, ठीक। एक सेकेंड, देखिए अब ये तीन सेम कैसे हैं और ये अलग कैसे है ये मैं आपको बताऊंगा। देखिए नाइन से ट्वेंटी सिक्स कैसे आएगा, nine multiply four minus ten equal to twenty six. ये हमने एक पैटर्न डेवलप कर लिया है। देखिए इसी प्रकार से ये thirteen multiply four fifty two minus ten forty two, और इसी प्रकार से यहाँ देखिए seven into four twenty eight minus ten equal to eighteen. तो ये तीन तो सेम है नहीं है, ये तीन पट एक सेम पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं, कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं दोस्तों, आप खुद बताइए, कर रहे हैं ना, ठीक है। अब देखिए अगर मैं इसी पैटर्न को इलेवन थर्टी सिक्स में अप्लाई करूंगा तो ये गलत आएगा, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर माइनस टेन ये थर्टी फोर आएगा, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी क्या है, ऑड वन आउट है, ठीक। तो ये इसका लॉजिक था, उम्मीद करता हूं आप इसको समझ गए होंगे और एग्जाम में आएगा तो आपको कोई भी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है दोस्तों। अगला है Seventy two, ninety two, thirty three, fifty three, eighty nine, one twenty nine और सिक्सटी, एट्टी, इसमें eighty nine, one twenty nine odd man out है। कैसे मैं आपको बताता हूँ, इनके बीच का डिफरेंस अंतर देखिए बीस, इनके बीच का अंतर देखिए बीस, इनके बीच का अंतर देखिए बीस और इनके बीच का अंतर देखिए चालीस। तो ये तीन तो किसी न किसी प्रकार से समान है, लेकिन ये वाला ऑड वन आउट है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। ठीक, नेक्स्ट दोस्तों, इसको डिक्शनरी के ऑर्डर में शब्दकोश के क्रम में हमको व्यवस्थित करना है। तो डिक्शनरी के ऑर्डर में जो पहले आएगा वो सबसे पहले आएगा और जो सबसे अंत में आएगा उसको हम लास्ट में सेट करेंगे। तो इसमें सबसे पहले क्या आ जाएगा, टी ई ए, यानी कि टी सबसे पहले आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर थ्री सबसे पहले आ जाएगा। देन उसके बाद टी ई आर वाला आएगा, option number two, sorry option number one आएगा, फिर T E R M N. ठीक है दोस्तों, तो इसमें क्या आएगा देखने दे एक मिनट, ऑप्शन नंबर टू आएगा, टी नेट वाला आएगा। ठीक है, उसके बाद इसमें आएगा टी ई एन के बाद आर, टी ई आर वाला जाएगा ऑप्शन नंबर वन, फिर लास्ट में आएगा टुमारो। तो थ्री टू वन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक, तो डिक्शनरी के ऑर्डर में दोस्तों ये तो आप कर सकते हैं, इसमें समझाने वाली कोई चीज़ नहीं है। आ, आपको अल्फ़ाबेट अगर आते हैं, ए बी सी डी आती है तो नॉर्मल सी बात है, आप इसको डिक्शनरी के ऑर्डर में भी व्यवस्थित कर सकते हो। तो एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा आपके एग्जाम में। ठीक, तो एक ही आपके लिए होमवर्क है, तो होमवर्क में आपके तीन क्वेश्चन हो गए, इसको भी आप कर सकते हैं दोस्तों, ईजी है बहुत, कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है। इसको भी डिक्शनरी के क्रम में हमको व्यवस्थित करना है, तो आप इसको भी कर सकते हैं। ठीक, वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, इसीलिए मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूँ। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद जय भारत। और इसकी PDF के लिए telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और कहीं पर भी कोई क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगता है तो कमेंट बॉक्स में उसको ज़रूर बताइएगा, उसको अगले वीडियो में रिजॉल्व कर देंगे या डिस्कस कर लेंगे उसको, जो भी है। ठीक, थैंक यू.